नमस्कार दोस्तों यहां पर एक बहुती दर्दनाख खबर सामने आई है अभी नेत्री राइमा इसलाम का शब यहां पर जो की बांगलादेश की अभी नेत्री थी उनका शब बोरे में मिला तो उनके जो फिलिम की शुटिंग करने गई थी तो काफी दिनों से घर नहीं की गई तो उनका जो शब है वो मिला उनका बोरे में उसके बाद काफी पूस्ताज की गई पुलिस वालों के से पुलिस वालों के द्वारा लोगों से और उसके बाद पुलिस वालों ने उनके ड्राइवर और उनके पती को भी अभी हिरासत में लिया है तो अब हिरासत में पूस्ताज में देखते हैं कि वहाँ पर उनका क्या सामने आता है तो उनकी जब पूस्ताज की गई तो उनके जब बोरे में से निकाला गया तो उनके शरीर पर भी काफी चोटके निशान यहाँ पर देखने को मिले तो जिससे ये confirm भी हो जाता है कि उनकी हत्या कर दी उनकी उसके बाद यहांपर उनको बोरे में डाल दाल दीया उनकी medical जब report आई तो उसके बाद काफी निशान वगरह उनके पुलिस जाउनी परतालत कर रही है तो ऐसे में उनके पती को भी इसरा हिरास्त में लिया गया है और साथ इसाथ उनके ड्राइवर को भी हिरास्त में लिया गया है तो अब इसके आगे जांस देखते हैं कि क्या निकल कर सामने आती है और कौन इनका जो है असली हत्यारा निकल कर सामने आता है